ओम नमो भगवते वासुदेवाय। जिस महीने की पूर्णिमा तिथि जिस नक्षत्र से युक्त होती है, उस नक्षत्र के आधार पर ही इस महीने का नामकरण किया जाता है। चूँकि मार्गशीर्ष महीने की पूर्णिमा मृगशिरा नक्षत्र से युक्त होती है, इसलिए इस माह को मार्गशीर्ष कहा जाता है। इसके अलावा इसे मकसर, मंगसिर, अगहन, अग्रहायण आदि नामों से भी जाना जाता है। ये पूरा महीना बड़ा ही पवित्र माना गया है। इसकी महिमा स्वयं श्री कृष्ण भगवान ने गीता में बताई है। गीता के दसवें अध्याय के पैंतीसवें श्लोक में भगवान श्री कृष्ण ने कहा है, बृहत साम तथा सामनाम गायत्री छंद सामहम मसानाम मार्ग शीर्ष अमृतुनाम कुसुमाकर। अर्थात गायन करने योग्य श्रुतियों में मैं बृहत साम और छंदों में मैं गायत्री छंद हूँ तथा महीनों में मार्गशीर्ष और ऋतुओं में बसंत मैं हूँ। अतः इस महीने में भगवान श्री कृष्ण की उपासना की बड़ी ही महिमा है। इस महीने में भगवान श्री कृष्ण की उपासना करने से व्यक्ति को जीवन में हर तरह की सफलता प्राप्त होती है और वह हर तरह के संकट से बाहर निकलने में सक्षम होता है। मार्गशीर्ष के दौरान सुबह जल्दी उठकर स्नान से पवित्र होकर भगवान का ध्यान करना चाहिए और उनकी पूजा अर्चना करनी चाहिए। स्नान से पहले तुलसी की जड़ की मिट्टी से भी स्नान करें, यानी अपने शरीर पर इसका लेप लगाएं और लेप लगाने के कुछ देर बाद पानी से स्नान करें। साथ ही स्नान के समय ओम नमो भगवते नारायण या गायत्री मंत्र का जाप करें। इस मौसम में शीतलहर आरंभ हो जाती है, अतः गर्म कपड़े, कंबल, मौसमी फल, शय्या भोजन और अन्नदान का विशेष महत्व है। साथ ही इस माह में पूजा संबंधी सामग्री जैसे आसन, तुलसी माला, चंदन, पूजा की प्रतिमा, मोर पंख, जल कलश, आचमनी, पीताम्बर, दीपक आदि का दान भी शुभ माना जाता है। हिंदू पंचांग के अनुसार वर्ष का नौवां महीना अगहन कहलाता है। अगहन मास को मार्गशीर्ष नाम से भी जाना जाता है। अगहन मास को मार्गशीर्ष कहने के पीछे भी कई तर्क हैं। भगवान श्री कृष्ण की पूजा अनेक स्वरूपों में व अनेक नामों से की जाती है। इन्हीं स्वरूपों में से एक मार्गशीर्ष भी श्री कृष्ण का ही एक रूप है। शास्त्रों में कहा गया है कि इस माह का संबंध मृगशिरा नक्षत्र से है। ज्योतिष के अनुसार नक्षत्र सत्ताईस होते हैं, जिसमें से एक है मृगशिरा नक्षत्र। इस माह की पूर्णिमा मृगशिरा नक्षत्र से युक्त होती है। इसी वजह से इस मास को मार्गशीर्ष मास के नाम से भी जाना जाता है। श्री कृष्ण ने मार्गशीर्ष मास की महत्ता गोपियों को भी बताई थी। उन्होंने कहा था कि मार्गशीर्ष माह में यमुना स्नान से मैं सहज ही सभी को प्राप्त हो जाऊंगा।
कहा जाता है कि मार्गशीर्ष के महीने में जो भक्त भगवान श्री कृष्ण के मंत्र का जाप करता है, उसकी सभी इच्छाएं और मनोकामनाएं कृष्ण पूरी करते हैं। चलिए अब आपको सुनाते हैं मार्गशीर्ष महात्म्य का पहला अध्याय, स्नान का फल। श्री गणेश जी को प्रणाम करते हैं। यहाँ मार्गशीर्ष महीने की महिमा का वर्णन शुरू होता है। सूत जी ने कहा, मैं माधव कृष्ण को नमस्कार करता हूँ, जो देवकी के पुत्र हैं, सभी लोगों के आनंद का कारण हैं और संसारिक सुख और मोक्ष के दाता हैं, और जो अपने भक्तों से प्रेम करते हैं। अपने पूर्वज विष्णु, राम की पत्नी, देवों के स्वामी, जो श्वेत द्वीप में आराम से बैठे थे, को प्रणाम करने के बाद चतुर्मुखी भगवान ने उनसे इस प्रकार पूछा। ब्रह्मा ने कहा, हे ऋषिकेश, ब्रह्मांड के निर्माता, हे देवों के भगवान, जिनकी महिमा सुनना सराहनीय है, है सर्वज्ञ भगवान, मुझे बताएं कि वर्तमान में क्या पूछा जा रहा है। पूर्व में आपके द्वारा ये घोषणा की गई थी, महीनों में मैं मार्गशीर्ष हूँ। मैं उस मास का महात्म्य संक्षेप में जानना चाहता हूँ। उस माह का स्वामी कौन है? उपहार में क्या देना है? पवित्र स्नान कैसे किया जाता है? इसकी प्रक्रिया क्या है? इस अवसर पर पुरुषों को क्या करना चाहिए? हे राम भगवान, क्या खाना चाहिए, क्या बोलना चाहिए? पूजा, ध्यान, मंत्र आदि के द्वारा कौन से संस्कार किए जाने चाहिए? हे अच्युत, मुझ-, मुझसे सब कुछ कहो। श्री भगवान ने कहा, हे ब्रह्मा, समस्त लोकों के दाता, आपने अच्छी तरह पूछा। जब मार्गशीर्ष का पवित्र संस्कार किया जाता है तो इष्ट पूर्ता आदि सहित अन्य सभी संस्कार किया जाता है, अर्थात बलिदान, सार्वजनिक उपयोगिता के कार्य जैसे विश्राम गृहों का निर्माण, कुओं और तालाबों की खुदाई। हे पुत्र, यदि मार्गशीर्ष में कोई भी पवित्र अनुष्ठान किया जाता है तो व्यक्ति को वह पुण्य प्राप्त होता है जो सभी तीर्थों में स्नान करने और सभी यज्ञों को करने से प्राप्त होता है। हे पुत्र, मार्गशीर्ष के महात्म्य को सुनने से वह लाभ प्राप्त होता है जो मनुष्य तुला, पुरुष आदि के दान से प्राप्त करता है। मैं कभी भी मनुष्यों द्वारा यज्ञ, वेदों के अध्ययन, दान आदि से सभी तीर्थों में स्नान करने से, त्याग से या योग के माध्यम से नहीं जीता जा सकता। अन्य महीनों में मैं पवित्र स्नान, दान, पूजा, ध्यान, मौन व्रत, जप और अन्य चीज़ों से मार्गशीर्ष महीने की तरह आसानी से नहीं जीता जाता। एक रहस्य उजागर हो गया।
यह सोचकर कि यह मुझे प्राप्त करने का साधन है, देवताओं ने अन्य धर्मों आदि की रचना की और इस प्रकार मार्गशीर्ष को स्वर्ग के निवासियों, देवताओं द्वारा एक अच्छी तरह से संरक्षित रहस्य बना दिया गया। मार्गशीर्ष वह महीना है जो मुझे प्राप्त करने के लिए अनुकूल है। इसमें अवश्य ही उन पुण्य कर्म करने वाले लोगों द्वारा पवित्र अनुष्ठान किया जाना चाहिए जो मेरे प्रति समर्पित है। भारत के क्षेत्र भूमि में जो लोग मार्गशीर्ष के पवित्र संस्कार नहीं करते, उन्हें पापी के रूप में जाना जाना चाहिए। वह कलयुग से भ्रमित हैं। हे प्रिय, माघ महीने में जब सूर्य मकर राशि में होता है तो मनुष्य को वह लाभ मिलता है जो आठ महीनों में प्राप्त होता है। वैशाख माह में सौ गुना माह का पुण्य प्राप्त होता है। सूर्य के तुला राशि में होने पर हजार गुना पुण्य प्राप्त होता है। सूर्य वृश्चिक राशि में हो तो करोड़ गुना पुण्य प्राप्त होता है। इसलिए मार्गशीर्ष श्रेष्ठ है, इसलिए मैं इसे हमेशा पसंद करता हूँ। यदि कोई मनुष्य भोर को उठकर विधि के अनुसार विधि पूर्वक पवित्र स्नान करे तो हे मेरे पुत्र, मैं उससे प्रसन्न होता हूँ और अपने प्राण भी उसे दे देता हूँ। इस संबंध में वह निम्नलिखित किस्सा सुनाते हैं। हे पुत्र सुनो, नंदा चरवाहा एक महान आत्मा थी जो पृथ्वी पर बहुत प्रसिद्ध हुई। उसकी गोकुल नामक बस्ती में हजारों ग्वाले रहते थे। हे निष्पाप, उनका मन पहले मेरे स्वरूप में आसक्त हो गया था। मैंने उन्हें मार्गशीर्ष महीने में पवित्र स्नान करने का विचार दिया। इसके बाद सुबह उनके द्वारा विधिवत पवित्र स्नान किया गया, पूजा अर्चना की गई, हविष्य चावल का उन्होंने सेवन किया और उन्हें प्रणाम किया। जब इस प्रक्रिया का पालन किया गया तो मैं प्रसन्न हो गया। सचमुच मैंने प्रसन्न होकर उन्हें वरदान दिया है। मेरा अपना सर्वस्व उन्हें मेरे द्वारा प्रदान किया गया था। इसलिए मार्गशीर्ष में संस्कार पुरुषों द्वारा निषेधाज्ञा के अनुसार किया जाना चाहिए। मार्गशीर्ष महात्म्य का पहला अध्याय समाप्त होता है। बोलिए कृष्ण भगवान की जय।